आखिर baba saheb पर क्या बोले सुपरस्टार Kumar सानू, जिसे सुनकर जातिवादियों के उड़े होश। तो जय भीम दोस्तों, आप देख रहे हो the Buddhist words YouTube channel. तो दोस्तों, हमारी आपसे एक ही विनंती है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक कर दो और वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। और हां, अगर आप इस वीडियो को अंत तक नहीं देख सकते तो अभी वीडियो को छोड़ दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, Kumar सानू जो कि हिंदी फिल्मों के एक प्रसिद्ध गायक हैं, इन्होंने अपने गाने की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ नवासी में शुरू की। दो हज़ार नौ में इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मश्री भी मिल चुका है। वह भारत के प्रसिद्ध गायकों में एक हैं। Kumar सानू हिंदी सिनेमा के एक जाने-माने पार्श्व गायक हैं। कोलकाता में जन्मे Kumar सानू का मूल नाम केदारनाथ भट्टाचार्य है। उनके पिताजी स्वयं एक अच्छे गायक और संगीतकार थे। उन्होंने ही Kumar सानू को गायकी और तबला वादन सिखाया था। उन्होंने baba saheb ambedkar भारत रत्न पुरस्कार के कार्यक्रम में भाषण देते हुए कहा, baba saheb ambedkar जी ने अपने जीवन में महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के साथ मिलकर देश को समृद्धि और समानता की दिशा में अग्रणी बनाने के लिए कड़ी मेहनत की है। उन्होंने सामाजिक और आर्थिक असमानता के खिलाफ आवाज उठाई और एक समान भारत की ऊंचाइयों की दिशा में हमें मार्गदर्शन किया। उनकी विशेषता यह थी कि वे न केवल एक धर्मनिरपेक्ष नेता थे, बल्कि उन्होंने समाज के सभी वर्गों के लोगों के हित में काम किया। उनका यहां तक कहना भी सत्य है कि उन्होंने ने नैतिकता और आधारभूत मानवाधिकारों की महत्वपूर्ण बातें कहीं और भी दुनिया भर में। आपको baba saheb आंबेडकर के विचारों की महत्वपूर्णता समझाने के लिए यहां खड़ा हूं, ताकि हम सभी उनके संदेशों से प्रेरित होकर एक उज्जवल और समृद्ध भविष्य की दिशा में काम कर सकें। baba saheb आंबेडकर ने न केवल भारतीय समाज को जागरूक किया, बल्कि उन्होंने समाज में समानता और न्याय की बात की। उनका संघर्ष धर्म, जाति और वर्ग के खिलाफ था। वे समाज को बता रहे थे कि सभी धर्मों का समान आदर करना चाहिए और हर व्यक्ति को समानता का अधिकार होना चाहिए। आंबेडकर जी को सिर्फ भारत रत्न कहना स्तरीय नहीं है, बल्कि वे एक विश्व रत्न भी थे। उनके विचारों ने विश्व भर में समाजशास्त्र, नैतिकता और मानवाधिकारों के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान किया। उनकी विचारशीलता और उनका समर्पण हमें आज भी प्रेरित करता है। आंबेडकर जी का संविधान निर्माण करने में महत्वपूर्ण योगदान है, जिसने हमें एक समृद्ध और समान भारत की दिशा में एक कदम आगे बढ़ने का रास्ता दिखाया। आप सभी से अनुरोध है कि हम baba saheb आंबेडकर के विचारों को आगे बढ़ाने का प्रयास करें और उनके आदर्शों का पालन करें, ताकि हमारा समाज और भी समृद्ध हो और सभी व्यक्तियों को समानता मिले। दोस्तों, आपको Kumar सानू जी के विचार कैसे लगे, हमें कमेंट में जरूर बताएं।
दोस्तों, baba saheb आंबेडकर को शिक्षा का महत्व बहुत अच्छी तरह से समझा गया था। उनका मानना था कि शिक्षा ही एक समाज को सुधारने और उसे स्वतंत्र बनाने का सर्वोत्तम साधन है। उन्होंने यह साबित करने के लिए खुद को एक प्रमुख शिक्षाविद और विचारक के रूप में साबित किया और देश को उनकी शिक्षा विचारशीलता से भरपूर रोशनी दी। baba saheb आंबेडकर जी का यही मानना था कि शिक्षा न केवल ज्ञान का एक स्रोत होती है, बल्कि यह समाज में समानता और न्याय की बुनियाद भी है। उन्होंने अपने विचारों में यह बताया कि तब तक शिक्षा का पूरा अधिकार समाज के सभी वर्गों को नहीं मिलेगा, तब तक समाज में समरसता संभावना रहित है। baba saheb आंबेडकर जी ने अपनी शिक्षा के दौरान हासिल की गई जानकारी और उनके अध्ययनों ने उन्हें समाज में शिक्षा के प्रचार प्रसार का सक्रिय पक्षी बना दिया। उन्होंने समाज को यह सिखाने का प्रयास किया कि शिक्षा ही वह ताकत है जो समाज में असमानता को मिटा सकती है, जो जातिवाद को उखाड़ सकती है और जो एक समरस समाज की नींव हो सकती है। भारतीय समाज में जब शिक्षा के प्रति उत्साह की बात आती है तो baba saheb आंबेडकर जी का नाम सबसे पहले उठता है। उन्होंने अपने जीवन भर समाज को शिक्षा के महत्व के प्रति जागरूक किया। उनका आराध्यता का विषय यह था कि जब तक समाज में शिक्षा का समान वितरण नहीं होगा, तब तक समाज में सच्ची विकासशीलता संभावना रहित है। उन्होंने भारतीय समाज में शिक्षा के प्रति अपने समर्पण के माध्यम से एक प्रेरणा स्रोत स्थापित किया है, जिससे लाखों लोगों को प्रेरित किया गया है और उन्हें शिक्षा के महत्व के प्रति उनकी जिम्मेदारी बताई गई है। baba saheb आंबेडकर जी एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने अपने जीवन में समाज में सुधार करने का संकल्प लिया और उन्होंने इसे पूरे मन से किया। उनका उद्देश्य था एक समृद्ध, समान और न्यायपूर्ण समाज की रचना करना। आंबेडकर जी का योगदान केवल भारत में ही सीमित नहीं था, बल्कि उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी विचारशीलता का प्रदर्शन किया। उन्होंने भारतीय संविधान को तैयार करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और अंतर्राष्ट्रीय समुदायों को मानवाधिकारों के महत्व के प्रति जागरूक किया। उनका यह योगदान उन्हें विश्व रत्न के उपाधि के पात्र बनाता है। आंबेडकर जी ने समाज में सुधार करने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित किया। उन्होंने नहीं सिर्फ विचारों में ही बल्कि क्रियाओं में भी एक समर्पित समाज बनाने के लिए कई कदम उठाए। उन्होंने जातिवाद, असमानता और अन्य सामाजिक अधिकारों के प्रति उनके सख्त समर्पण से यह सिद्ध किया कि एक न्यायपूर्ण समाज सिर्फ विचारों से ही नहीं बल्कि क्रियाओं से ही बनता है। उनकी समझदारी, विचारशीलता और न्यायप्रिय दृष्टिकोण ने उन्हें विश्व रत्न बनाता है।
उनकी भाषा में सरलता, लोगों को जोड़ने की क्षमता और उनकी दृढ़ संवैधानिक दृष्टि ने उन्हें विशेष बना दिया है। बाबा साहेब आंबेडकर जी ने अपने समर्पण, विचारशीलता और समाज में सुधार के प्रति अपने अद्वितीय योगदान के कारण ही वे न केवल भारत रत्न हैं, बल्कि विश्व रत्न भी हैं। उनकी शिक्षा, उनके विचार और उनकी क्रियाएं हमें सिखाती हैं कि एक व्यक्ति कैसे अपने समर्पण से समाज में परिवर्तन ला सकता है और कैसे वह विश्व को एक उदार और समृद्ध स्थान बना सकता है। बाबा साहेब आंबेडकर जी का सामाजिक और आर्थिक सुधारने का संकल्प जातिवाद और असमानता के खिलाफ था। उन्होंने शिक्षा को एक ऐसे हथियार के रूप में देखा जो इस असमानता के सिस्टम को ध्वस्त कर सकता है। उनका लक्ष्य था समाज में जागरूकता बढ़ाना और लोगों को शिक्षा के महत्व के प्रति जागरूक करना। उन्होंने यह बताया कि शिक्षा के माध्यम से ही हम असली समृद्धि और समानता की दिशा में बदल सकते हैं। आंबेडकर जी ने यहां तक कहा कि शिक्षा ही वह ताकत है जो किसी भी समाज को उत्कृष्ट बना सकती है, और उसने इसे अपने समाज के लिए एक महत्वपूर्ण हथियार के रूप में देखा। उन्होंने साबित किया कि समाज में सुधार के लिए शिक्षा की आवश्यकता है और यही वह अद्वितीय साधन है जो समाज को परिवर्तन की दिशा में आगे बढ़ा सकता है। उन्होंने शिक्षा के माध्यम से समाज में सामाजिक समरसता को बढ़ावा देने की बात की। उनका उद्देश्य था समाज में सभी वर्गों को समानता और न्याय की दिशा में ले जाना। तो दोस्तों, आपके इस विषय पर क्या विचार है, हमें कमेंट करके बताइए। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय भीम, जय भारत, धन्यवाद।